हेलो एवरीवन, मैं MITHUN SINGH स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। 11 अलग-अलग कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय से रिक्रूटमेंट आई है। इस वैकेंसी को बिल्कुल मत छोड़ना। देखिए ग्रेट अपॉर्चुनिटी है, ना ही आपको एग्जाम देने का झंझट है, ना ही इंटरव्यू देने का झंझट है। सिर्फ और सिर्फ मेरिट बेस पे आपका जो है यहाँ पे सिलेक्शन हो जाएगा। अगर आपका अच्छा स्कोर है टेंथ में, ट्वेल्थ में, ग्रेजुएशन में, बीएड में, इसके अलावा टेट वाली जो पेपर टू की परीक्षा होती है सिक्स टू एट का, उसमें अगर आपने बेटर परफॉर्मेंस किया then you are selected, आप सेलेक्टेड हो जाओगे। सैलरी चौबीस हज़ार दो सौ रुपये आपको पर मंथ यहाँ पे मिल, मिलेगा। तो इस वीडियो में हम लोग आयु, पात्रता, चयन जो सिलेक्शन प्रोसेस है उसके बारे में बात करेंगे। आगे बढ़े उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा, आप हमारे टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। वहाँ पे लगभग लगभग चौदह हज़ार लोग जुड़ चुके हैं, आप भी जुड़ जाइए ताकि जो भी अपडेट आए, पीडीएफ आए, आपको वहाँ पे बिल्कुल निःशुल्क फ्री ऑफ कॉस्ट चीज़ें अवेलेबल हो जाए। By the way description box में मैंने व्हाट्सअप का भी लिंक दे रखा है, जो टेलीग्राम पे नहीं है या फिर टेलीग्राम ओपन नहीं करते हैं वो व्हाट्सएप जो चैनल है हम लोगों का, वहाँ पे आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। एक्चुअली हम लोगों का नहीं, ये हम सभी का चैनल है, तो जुड़ जाइए। दूसरी बात, और आज ही मैंने एक वीडियो शायद नून में, आज जो है आफ्टरनून में अपलोड करी है, वो आप जाकर देख लीजिए। और कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय के प्लेलिस्ट को जरूर चेकआउट कीजिएगा, वहाँ से आपको जो है जानकारी मिल जाएगी कि आपके जगह, आप जिस जिले से देख रहे हो वीडियो, वहाँ से वैकेंसी आई है अथवा नहीं। By the way time to time vacancy आती रहेगी। आप नीचे कमेंट करके अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम जरूर लिख दें ताकि मुझे ध्यान में रहे कि आपके डिस्ट्रिक्ट को भी चेक करना होता है। ठीक है, चलिए इतनी बातें मैंने बता दी, आप जाकर वीडियो देखिए। फिलहाल इस वीडियो को देख लेते हैं। अब यहाँ से देखिए, यहाँ से आप देख पाएंगे ये जो वैकेंसी है, यहाँ से आपको दिख रहा होगा, यहाँ से आप वैकेंसी की अपडेट देख सकते हैं। पहले मैं सबसे जो ज़रूरी बात है वो बता देता हूँ, लास्ट डेट इसकी क्या रहने वाली है। लास्ट डेट याद रख लीजिए, तेईस नवंबर को आपको अप्लाई कर देना है, तेईस नवंबर को। अब देखिए पीडीएफ आपको ये इमेज अच्छी नहीं दिख रही होगी। सबसे पहले यूट्यूब के सेटिंग में जाएं और वहां पे इस वीडियो के सेटिंग में जाकर के इसकी पिक्चर क्वालिटी को इन्हांस कर लें, बढ़ा लें थोड़ा, नहीं तो आप मेरी आवाज़ पे जो है थोड़ा गौर करेंगे, सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। एक्चुअली ये बहुत ही ब्लर है, यानी कि अच्छे क्वालिटी में नहीं दिख रहा होगा आपको, क्योंकि ये न्यूज़पेपर की कटिंग है। वेबसाइट पे अभी इसकी खबर नहीं आई है, दो चार दिनों में वेबसाइट पे भी ये अपलोड कर देंगे। सरकारी काम थोड़ा स्लो ही होता है। चलिए, पहली जो वैकेंसी है वो है भाषा शिक्षक के लिए। इसके लिए हिंदी या संस्कृत से जिन लोगों ने ग्रेजुएशन, बीएड और टेट का पेपर टू क्वालिफाई कर रखा है वो एलिजिबल हो जाएंगे। याद रखिएगा, जिनकी उम्र पच्चीस से कम है वो इस वीडियो को ना देखें, अपना टाइम बचाएं, क्योंकि पच्चीस से कम वाले को ये हायर नहीं करते हैं। पच्चीस से पैंतालीस के बीच में अगर आपकी एज है then you are eligible, otherwise आप एलिजिबल नहीं होते हैं। एक और बात, स्टार लगा करके जो बातें बताई जाती है वो ये है कि साठ साल वाले लोग भी अप्लाई कर सकते हैं जो कि कस्तूरबा में पहले पढ़ा चुके हैं या पढ़ा रहे हैं।
दूसरी वैकेंसी है वह है विज्ञान शिक्षक के लिए। तो विज्ञान के लिए ZBC, zoology, botany, chemistry से जिन लोगों ने ग्रेजुएशन किया है, बीएड कर रखा है और टैट का पेपर टू क्वालिफाई कर रखा है, वही अप्लाई कर सकते हैं। याद रखिएगा सिक्स टू एट वाला पेपर क्वालिफाई होना जरूरी है। सैलरी चौबीस हज़ार दो सौ रुपये मिलेगी। गणित के लिए देख लीजिए पीसीएम, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ से जिन लोगों ने ग्रेजुएशन किया है वो अप्लाई कर सकते हैं। साथ में बीएड होना अनिवार्य है और जो सीटेट है या फिर टैट है या कोई भी टैट है उसका पेपर टू क्वालिफाई होना जरूरी है। इन बातों को ध्यान में रखिएगा। अगली जो वैकेंसी है वो अंग्रेजी के लिए है। अंग्रेजी के लिए भी वही सेम उम्र सीमा 25 से 45, चौबीस हज़ार दो सौ रुपये मिलेगा। चार अलग अलग जगह से वैकेंसी है और इंग्लिश से ग्रेजुएशन, बीएड और टैट का पेपर टू क्वालिफाई कर लिया है आपने तो आप एलिजिबल हो। आगे देख लीजिए एसएसटी के लिए भी वैकेंसी है सेम। यहाँ पे देखिए जिन लोगों ने ज्योग्राफी, हिस्ट्री और सिविक्स से पढ़ाई करी है, इनमें से किसी एक सब्जेक्ट से भी ग्रेजुएशन किया है वो यहाँ पे एलिजिबल हो जाते हैं। याद रखिएगा टैट का पेपर टू और बीएड सभी वैकेंसी के लिए मैंडेटरी है। कंप्यूटर की बात करें, कंप्यूटर टीचर की बात करें तो बारह हज़ार एक सौ इक्यासी रुपये मिलेगा और पीजीडीसीए जिन लोगों ने कर रखा है, बीसीए जिन लोगों ने कर रखा है या फिर बीएससी कंप्यूटर जिन लोगों ने कर रखा है वो यहाँ पे एलिजिबल हो जाते हैं, लेकिन सैलरी थोड़ी कम है। आगे देखिए अंशकालिक शिक्षिका के लिए जो है आपको स्काउट गाइड, शारीरिक शिक्षा से बीपीएड वगैरह जिन लोगों ने कर रखा है वो यहाँ पे एलिजिबल हो जाते हैं। बारह हज़ार एक सौ इक्यासी रुपये आपको मिलेगा। इसके अलावा अंशकालिक शिक्षिका के लिए जो है आपको बारह हज़ार एक सौ इक्यासी रुपये मिलेगा। कला क्राफ्ट एवं संगीत गृह शिल्प के लिए, लेखाकार के लिए देखिए ग्रेजुएशन आपका कॉमर्स से, एमएस वर्ड की जानकारी आपके पास होनी चाहिए। कोई ओ लेवल का डिप्लोमा अगर आपने कर रखा है तो तेरह हज़ार छः सौ तिहत्तर रुपये आपको पर मंथ मिलेगा। बाकी वाली जो वैकेंसी है मुख्य रसोईया, सहायक रसोईया, चपरासी, चौकीदार, इसकी वैकेंसी के लिए आप जो है किसी एट प्लस आई मीन आप भी कर सकते हो, there is no problem, but आपको खाना बनाना अच्छे से आना चाहिए। साथ में आप जो है हाइजीन का भी ध्यान रखेंगे। अब यहाँ से देख लीजिए दो लिफाफे में फोर्टी टू, फोर्टी टू रुपीज़ का टिकट आपको चिपकाना है और उस पर स्पष्ट रूप से आपका लिफाफा के ऊपर में आपका नाम, पता, मोबाइल नंबर वगैरह लिख करके फोर्टी टू रुपीज़ का टिकट इस तरह के दो लिफाफे में लेकर आपको ये काम करना है। दूसरी बात, सभी tenth, twelfth, graduation, post graduation कहीं पे काम किया है तो वर्क एक्सपीरियंस जो भी सर्टिफिकेट है वो यहाँ पे लगा दोगे। बीएड का मार्कशीट सर्टिफिकेट, जाति प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र, सब में सेल्फ अटेस्टेड साइन भी करना है आपको, सेल्फ अटेस्टेड करके आपको भेज देना है। दूसरी बात याद रखिएगा, इस तरह के फॉर्म को जब आप फिल करते हो ना तो एक, एक बात का खास ख्याल रखिएगा, आपको रजिस्टर्ड डाक के माध्यम से भेजना है या फिर स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेजना है, अदरवाइज सारी दिक्कत का सामना आपको करना पड़ेगा। दोनों जो इमेज है ये आपको मैं टेलीग्राम पे भी अपलोड कर दूंगा, डोंट वरी अबाउट दैट. आगे देखिए कुछ और बातें हैं। ग्यारह महीना उनतीस दिन तक अगर आप अच्छे से काम करते हो तो फिर आपकी जो टेन्योर है वो एक बार और बढ़ जाएगी, यानी कि फिर से एक साल के करीब जो है आपको रखा जाएगा। तो इन चीज़ों को ध्यान में आपको रखते हुए काम करना है।
इन चीज़ों को ध्यान में रखिएगा और कोई किसी भी तरह का डाउट हो तो नीचे कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। नीचे कमेंट करके आप लोग अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम एक बार फिर से मेंशन कर देंगे और आप जहां से भी इस वीडियो को देख रहे हैं वो आप लिखेंगे। जो पहली बार चैनल पे आए चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाएंगे और वीडियो का जो लाइक वाला बटन होता है ना नीचे में, वो लाइक एक बार जरूर दबाकर हमारे मेहनत को अप्रिशिएट करें। टेलीग्राम से जुड़ जाइए। मिलते हैं अगले वीडियो में। आपने वीडियो को यहाँ तक देखा इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.